महाराष्ट्र में वीर सावरकर पर जंग छिड़ी हुई है। एक तरफ राहुल गांधी के सावरकर वाले बयान पर जहां उद्धव ठाकरे और उनकी पार्टी ने कांग्रेस का घेराव किया, तो वहीं अब N C P चीफ Sharad Pawar बचाव में उतर आए हैं। शरद पवार ने कहा कि सावरकर के बलिदान को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, लेकिन ये राष्ट्रीय मुद्दा नहीं है। गौरतलब है कि स्वतंत्रता सेनानी विनायक दामोदर सावरकर पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी की टिप्पणी के बाद से ही विवाद छिड़ा हुआ है। बीजेपी राहुल गांधी पर बार बार सावरकर का अपमान करने का आरोप लगा रही है। वहीं इसे लेकर महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी में भी आपसी विवाद शुरू हो गया था, जिसके बाद एनसीपी चीफ शरद पवार ने मध्यस्थता करते हुए राहुल गांधी को चुप्पी की सलाह दी थी। इस बीच अब शरद पवार ने कहा है कि सावरकर के देश के स्वतंत्रता संग्राम के बलिदान को कोई भी नजरअंदाज नहीं कर सकता, लेकिन उनके बारे में असहमति को आज एक राष्ट्रीय मुद्दा नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ध्यान केंद्रित करने के लिए कई अहम मुद्दे हैं। राहुल गांधी का बचाव करते हुए उन्होंने कहा कि ये पहली बार नहीं है जब किसी भारतीय ने विदेश में रहते हुए देश के मुद्दों पर बात की हो। नागपुर में बोलते हुए शरद पवार ने कहा कि अठारह से बीस राजनीतिक दलों के नेताओं ने हाल ही में देश के सामने बड़े मुद्दों पर बैठक की और चर्चा की। उन्होंने कहा कि मैंने सुझाव दिया कि हमें इस बात पर विचार करने की जरूरत है कि सत्ता में बैठे लोग देश को किस तरह चला रहे हैं। शरद पवार ने कहा कि आज सावरकर कोई राष्ट्रीय मुद्दा नहीं है, ये पुरानी बात है। हमने सावरकर के बारे में बहुत कुछ बातें कही थी, लेकिन वो व्यक्तिगत नहीं थी। ये हिंदू महासभा के खिलाफ था, लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है। हम देश की आज़ादी के लिए सावरकर जी द्वारा दिए गए बलिदान को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। शरद पवार ने कहा कि करीब बत्तीस साल पहले उन्होंने सावरकर के प्रगतिशील विचारों के बारे में संसद में बात की थी। सावरकर ने रत्नागिरी में एक घर बनवाया और उसके सामने एक छोटा मंदिर भी बनवाया। उन्होंने वाल्मीकि समुदाय के एक व्यक्ति को मंदिर में पूजा करने के लिए नियुक्त किया। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि ये एक बहुत ही प्रगतिशील चीज थी। एनसीपी नेता ने कहा कि राष्ट्रीय कथानक में सावरकर पर जोर देने की जरूरत नहीं है, खास तौर पर तब जब आम लोगों को चिंतित करने वाले कई बड़े मुद्दे हैं। बता दें कि इससे पहले सावरकर को लेकर कांग्रेस के बयान से उद्धव ठाकरे नाराज हो गए थे। नाराजगी ऐसी हुई थी कि कांग्रेस के डिनर पार्टी से उद्धव नदारद रहे थे। बता दें कि बीते दिन राहुल गांधी की लंदन यात्रा भी काफी चर्चा में रही। विदेशी धरती पर राहुल गांधी के बयानों को लेकर बीजेपी सरकार ने देश और पुलवामा शहीदों को अपमान बताया था। इसे लेकर भी शरद पवार ने कहा कि ऐसा पहली बार नहीं है जब किसी भारतीय ने विदेश में जाकर देश के मुद्दों पर बात की हो। कुल मिलाकर सावरकर के बयान को लेकर और फिर विदेश में दिए गए बयान पर राहुल गांधी को एनसीपी चीफ शरद पवार का समर्थन मिला है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।